Hello friends and welcome back to my channel. सभी को काले बाल पसंद हैं। अगर एक या दो सफ़ेद बाल भी आ गए तो हमारा कॉन्फिडेंस लेवल ही कम हो जाता है और ये सफ़ेद बाल अगर सामने हो तो तो फिर हम परेशान ही हो जाते हैं। और इसी बीच में अगर आपको कहीं बाहर जाना है, पार्टी में जाना है या आपके घर में कोई आ रहा है तो आपको लगता है कि झटपट से मैं अपने बालों को काला कर लूँ, बट कैसे? एक या दो बाल के लिए फ्रेंड्स हम डाई नहीं करते हैं या हम कलर नहीं करवाते हैं बालों को। तो इसी के लिए आज एक देसी नुस्खा लाई हूँ जिससे आप घर पर ही आपके बालों को काला कर सकते हैं, वो भी एक मिनट के अंदर, और कोई इसका साइड इफेक्ट भी नहीं होगा। तो चलिए let's start. चलिए फ्रेंड्स, रेमेडी बनाने के लिए हमें ये कॉटन की बाती चाहिए जो हम पूजा घर में यूज़ करते हैं दिया जलाने के लिए। तो इस तरह से मैं ले लूँगी। यहाँ आप कम या ज़्यादा क्वांटिटी कर सकते हैं, डिपेंड्स कि आपके कितने सफ़ेद बाल हैं और आपको किन किन बालों को काला करना है। बने रहिए इस वीडियो में। यहाँ मैं ले रही हूँ सरसों का तेल, आप वैसे कोकोनट ऑयल भी ले सकते हैं। तो इसको मैं डिप कर लूँगी सरसों के तेल में। तो ये देखिए, डिप करने के लिए पाँच से दस मिनट आप इसको छोड़ दें, इस तरह से आप रख दें ताकि कॉटन पूरा ऑयल सोक कर ले और अच्छी तरह से डिप हो जाए। इसके बाद आपको इस तरह से इसको निचोड़ लेना है, हल्के हाथों से, पूरा नहीं निचोड़ना है, थोड़ा सा ही निचोड़ना है। और दूसरी एक कटोरी में आप इसको ले लें। तो इस तरह से आपको करना है। अब आपको आपको देखना है कि बहुत ही अनोखा तरीका है ये बालों को काला करने का। तो यहाँ मैं अब इसको जलाने वाली हूँ। हाँ फ्रेंड्स, तो इस तरह से आपको जला लेना है बाती को और इसको जलते हुए रखना है जब तक कि पूरी बाती ना जल जाए। सच में ये बहुत ही इनोवेटिव और बहुत फास्ट तरीका है आपके बालों को काला करने का। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए ना तो एक लाइक कर दीजिएगा और हो सके तो सब्सक्राइब कीजिए घंटे के साथ, कोई चार्जेस नहीं लगते हैं। देखिए, जब तक पूरी बाती नीचे तक सब जल ना जाए तब तक आपको इसको जलाना है। ये ऑटोमेटिक ही बुझ जाएगा फ्रेंड्स। ये देखिए, मैंने आपको पूरा वीडियो बताया हुआ है। ये पूरा जल के अपने आप ही ये बुझ जाएगा। अगर नहीं बुझता है तो आप चम्मच की हेल्प से इसे बुझा सकते हैं, वैसे अपने आप ही ये बुझ जाएगा। अब इसे ठंडा होने के लिए हम छोड़ देते हैं। जैसे मैंने यहाँ दो बाती का बनाया है, उसी तरह से आप तीन, चार, पाँच बाती का भी बना सकते हैं। तो ये देखिए, अब ठंडा हो चुका है फ्रेंड्स। अब मैं इसको चम्मच की हेल्प से इस तरह से थोड़ा सा तोड़ दूंगी। तो ये दो बाती का है। तो इसी तरह से मैंने यहाँ और भी कई सारी बाती का यहाँ जला के आपको बताने के लिए ही मैंने ये किया हुआ है। तो यहाँ मैंने चार बाती का मैंने ये किया हुआ है और ये देखिए कितना सारा यहाँ मुझे ये मिल गया है हमारा जो हमें लगाना है अपने सफ़ेद बालों पर। तो बस इस तरह से आपको चम्मच की हेल्प से इसको लेना है और जैसे आपके मैं यहाँ हाथों पे लगा के बता रही हूँ वैसे ही आपको आपके बालों पर लगाना है। तो इस तरह से आपको आपके सफ़ेद बाल जो आगे हैं और जहाँ आपको लगाना है आप उस तरह से इस पे लगाइए। कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा क्योंकि इसमें ऑलरेडी ऑयल है फ्रेंड्स, ड्राइनेस भी नहीं आएगी। ये देखिए कितना काला हो जाता है ये। और ये इसका लाइव डेमो बताऊंगी मैं अब इस पे पानी डालकर। तो पानी ले लिया है फ्रेंड्स, ये देखिए पानी डालने के बाद भी ये नहीं निकलेगा जब तक कि आप इसको शैम्पू नहीं करेंगे आपके बालों को, तब तक ये नहीं निकलेगा। ये देखिए, और इसमें तेल में हमने डिप करके ये जलाया हुआ है तो आपके बालों में नेचुरल शाइन भी आएगी और सॉफ्ट भी रहेंगे आपके बाल। आप पार्टी में जा सकते हैं फटाफट, डाई नहीं किया है कोई प्रॉब्लम नहीं है। घर पर ही इस तरह के देसी नुस्खे आजमाइए। एक या दो सफ़ेद बालों के लिए डाई या कलर मत कराइए, इस तरह के देसी नुस्खे करिए और आपके सफ़ेद बालों को आप छुपा सकते हैं और बड़े कॉन्फिडेंस के साथ आप बाहर जा सकते हैं। तो कैसे लगा आपको ये नुस्खा ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। ये शैम्पू के बाद ही निकलेगा, पानी से ये नहीं निकलेगा, ये मेरी गारंटी है। इतना छोटा सा नुस्खा है, ज़रूर ट्राई करिए ना और मुझे कमेंट करके बताइएगा। लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए मेरे चैनल को। Till then take care, bye bye.